समाजवादी पेंशिन, समाजवादी लैप्टॉप, समाजवादी स्मार्टफोन, समाजवादी एम्बुलेंस के बाद अखिलेश यादव ने समाजवादी नमक लॉंच किया है जी हाँ, यूपी में दोबारा सत्ता पाने की कोशिश में लगे अखिलेश ने समाजवादी नमक लॉंच किया है अखिलेश सरकार का दावा है कि इस योजना के जरिये गरीब तबके के लोगों को आयोडीन युक्त नमक मुहयाग कराया जा सकेगा इस योजना के अंतरगत शुरुवात में यूपी के दस जिलों में नमक वित्रण किया जाएगा ये जिले हैं लखनव, सिधार्त नगर, मुरादाबाद, फरुखाबाद, इटावा, औरईया, हमीरपुर, फैजाबाद, संत कबीर नगर और मौव इन सभी जिलों में गरीबों को 60,000 मिट्रिक टन आईरिन और आयोडीन यूगत नमक बाटे जाने का लक्ष रखा गया है यूपी सरकार की ओर से इसके लिए इसका लाग 46.02 लाग राशन काईट वालिधार अकुठाएंगे एनमेफ निउस की रिपोर्ट